पत्थर पाये जाते हैं, इस गाउं का नाम है कुस्तिस्ति, यह गाउं रोमेनिया में स्थित है, रोमेनिया के लोग इस चमतकारी पत्थर को ट्रोवेंट्स कहते हैं, यह पत्थर चल सकते हैं, बड़े होते हैं और छोटे नए पत्थर भी पैदा करते हैं, इस ट्रोवेंट पत्थरों को बहुत ही खास माना जाता है वर्ष 2004 में ट्रोवेंट्स म्यूजियम नैच्रल रिजर्वर्ज को बनाया गया इस पत्थर की सुरक्षा और संग्रक्षन के लिए इन पत्थरों ने दुनिया के तमाम सैंटिस्ट को हैरानी में डाल दिया है जब यहां बाईश होती है या फिर जब इन पत्थरों को पानी के संपर्क में लाया जाता है तो इन पत्थरों में जैसे जान सी आ जाती है मश्रूम की तरह ये पत्थर बड़े होने लगते है पथरों को बीच में से विभाजित किया, तो उन्हें पथरों में से जीवन रेखा दिखाने वाली एज रिंग्स मिली, ये एज रिंग्स पेड़ों को काटने पर पाई जाती है और इस रिंग्स से पेड़ की उम्रपता लगाई जाती है, एक और हैरान कर देने वाली बात इन पत्थरों की ये है कि ये पत्थर अपने आप चलते भी है, बिल्कुल डेथ वैली के सेलिंग स्टोन्स की तरह सांटिस्टों का मानना है कि ऐसा तापमान में बढ़ने या कटने के कारण होता है लेकिन स्थानियों लोगों का ऐसा मानना है कि इसके पिछे एलियन्स या दैविक शक्तियों का हाथ है कई लोग ऐसा मानते है कि यह पृत्वी के भीतर स्थित मैगनेटिक फिल्ड के कारण होता है रोमेनिया के लोग इन पत्थरों को अपने बगीचे में रखते है और ये पत्थर यहां से वहाँ चलते रहते है इन पत्थरों की चमत कारिकता सिर्फ यहां पर ही नहीं रुकती ये पत्थर उनके जैसे छोटे पत्थर भी पैदा करते है जी हाँ दोस्तो पानी के संपर्क में आने पर जैसे पेड नई डालिया बनाता है वैसे ही ये पत्थर में चोटा सा उभार आता है जो बढ़ता जाता है और नया पत्थर बन जाता है जब ये नया पत्थर बहुत बड़ा हो जाता है तो वो अलग हो जाता है और वो भी नया पत्थर पैदा करने लगता है दुनिया के कई साइंटिस्ट यहां आकर रिसर्च कर गए है लेकिन ऐसा क्यों होता है ये किसी को भी नहीं पता पेड़ पॉंदे जैसे कई गुण होने पर इन पत्थरों को जीवीत माना जाता है दुनिया में दूर दूर से लोग इन पत्थरों को चमतकार को देखने के लिए आते है यह जगह एक बहुती प्रसीद्र टूरिस्थान बन गई है इसी वज़े से यूनिसको ने इस जगह को नेचरल रिजर्व में तकदिल कर दिया है